सीरियल अनुपमा में dimpy आ चुकी है अब शाह हाउस में, लेकिन आते ही dimpy ने अपने रंग ढंग दिखाने भी शुरू कर दिए हैं। जी हाँ, dimpy ने आखिरकार बता ही दिया कि वो किस इरादे से घर के अंदर आई है। लेकिन यहाँ पर बा और dimpy की तो शुरू होते ही रिश्ते को लड़ाई हो चुकी है, क्योंकि dimpy ने आते ही बा से उसका सबसे बड़ा हक छीन लिया है। क्या किया है dimpy ने ऐसा, चलिए हम आपको बताएंगे पूरी खबर इस रिपोर्ट में। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं। दोस्तों, सीरियल अनुपमा में dimpy और समर की शादी तो हो गई। dimpy जिसको बा नापसंद करती हैं और उनको लग गया है कि अब ये घर के अंदर आते ही अपने रंग दिखाएगी, जिस तरह से उसने अपने गृह प्रवेश में कलश को लात मारी, कलश दूर जाके गिरा और इससे कहीं ना कहीं अशुभ ही हुआ। ये एक अच्छा साइन नहीं था। अब ऐसे में शादी के दो दिन बाद ही dimpy बहुत बड़ा कदम उठाने जा रही है। dimpy बा से मांगने वाली है घर के पेपर्स। जी हाँ, हम आपको बता दें शाह हाउस जो है वो बाबूजी और बा के नाम है। बाबूजी ने शाह हाउस को बा के नाम कर दिया था और ऐसे में अब dimpy अपना असली रंग दिखाना शुरू कर चुकी है। dimpy ने शादी तो कर ली समर से, समर को पागल बना दिया और ये कह दिया कि वो उससे बहुत प्यार करती है, लेकिन असल में dimpy समर से नहीं, कंफर्ट से और पैसे से प्यार करती है। dimpy के वैसे ही कान भरकर बरखा ने भेजा है। अब यहाँ पर सुबह सुबह जब खाने की रस्म होगी तो बा कहेगी कि मुंह दिखाई के बाद आज घर में कुछ मोहल्ले की औरतें आएंगी तो तुम खीर बना देना। लेकिन dimpy ये कहने वाली है बा को, खीर मैं क्यों बनाऊंगी, आप बनाइए, आप घर की बड़ी बूढ़ी हैं, मैं बस करछी घुमा दूंगी और आप ये कह दीजिएगा बहू ने बनाई है, क्योंकि मेरे बस का नहीं है बा ये रसोई वसोई के काम करना। क्या आपको नहीं पता कि मैं वर्किंग हूँ, मैं समर के साथ डांस एकेडमी जाऊंगी। ये सुनकर बा को बहुत बड़ा झटका लगेगा, जिसके बाद dimpy बा से कहने वाली है, एनी हाउ आप मुझे इस प्रॉपर्टी के पेपर्स दिखा दीजिएगा, मैं देख लूंगी किस तरह से इस घर के बंटवारे को अब करना है, क्योंकि समय आ चुका है कि आप लोग समर को उसका हिस्सा दे दें, जिससे हम अपने एरिया को या यूं कहें प्रॉपर्टी का जो हिस्सा हमारे हक में आएगा हम उसको अच्छे से रेनोवेट करवा सकें। जैसे ही ये बोलेगी dimpy, बा के तो होश उड़ जाने वाले हैं। लेकिन देखना होगा कि dimpy के इस फैसले को आखिर कौन-कौन सपोर्ट करता है। क्या dimpy शादी करते ही समर के साथ घर से निकाल दी जाएगी? क्या लगता है आपको? हमें कमेंट्स में आप जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।